हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Study with Rudra. आज हम उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए शुरू करते हैं। आपका पेपर भी ये वीडियो के संबंधित में और यूपी पुलिस के संबंधित में प्रश्न हैं ये जो उत्तर प्रदेश के हैं, मैं कराने जा रहा हूँ। ध्यान दीजिएगा, उसे बढ़िया से मैं कराऊंगा समझ कर, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देश की जनसंख्या का कुल कितना प्रतिशत थी? तो यह पूरे संपूर्ण देश की जनसंख्या का 16% थी, 16.5%। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अब देखते हैं अगला। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या में महिला जनसंख्या का प्रतिशत है कुल जनसंख्या, ठीक है। 2011 की जो जनगणना हुई है उसकी जनगणना के अनुसार कुल कितना प्रतिशत महिलाओं की संख्या है? तो यह सैंतालीस पॉइंट बहत्तर प्रतिशत, ठीक ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अगला। 2013 तीसरा कुछ प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में शून्य से छः वर्ष की आयु वर्ग के प्रतिशत जनसंख्या है, यानी जीरो से छः वर्ष की आयु वर्ग कितना प्रतिशत है जनगणना के हिसाब से? तो यह है पंद्रह पॉइंट इकतालीस प्रतिशत, ठीक। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है। यह जनगणना 2011 जनगणना के से संबंधित प्रश्न है जो कई बार पूछे जाते हैं, हर जब बाहर पूछे जाते हैं, हर अधीनस्थ सेवा हो या फिर उत्तर प्रदेश से संबंधित कोई भी एग्जाम हो, उसमें जनगणना से संबंधित एक ना एक प्रश्न दिया होता है। चलिए, तो इसका उत्तर है गाजियाबाद, जिसका सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है 2011 की जनगणना के अनुसार, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य का लिंगानुपात कितना है? ठीक है, तो राज्य का प्रति हजार पुरुषों लिंगानुपात महिला और पुरुष के अनुपात को कहा जाता है, ठीक है। तो यह 912 है, यानी कि 1000 पुरुष पर 912 महिला, ठीक है।
अगला छठा प्रश्न, राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा है? न्यूनतम लिंगानुपात, तो यह गौतम बुद्ध नगर, जिसका लिंगानुपात सबसे कम है। ठीक, चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में महिला साक्षरता कितने प्रतिशत है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की महिला साक्षरता सत्तावन पॉइंट दो प्रतिशत महिला साक्षरता है। ठीक है, फिर अगला, दो राज्य में जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम दस की वृद्धि वाला जिला, यानी कि 10 वर्षों में अधिकतम न्यूनतम न्यूनतम वृद्धि हुई। ठीक है, न्यूनतम जनसंख्या की वृद्धि हुई हो, दस की वृद्धि, न्यूनतम दस की वृद्धि। ठीक है, तो यह है आपका श्रावस्ती जिला। ठीक, अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर कितने प्रतिशत है? यानी दस की जो पिछली 2001 की जनगणना थी और 2011 की जनगणना के अनुपात में कितना वृद्धि हुई, 10 सालों में कितना प्रतिशत वृद्धि हुई जनसंख्या में? तो यह दो हज़ार बीस पॉइंट बाईस प्रतिशत दस की जनसंख्या में वृद्धि हुई, इतने प्रतिशत, बीस पॉइंट बाईस प्रतिशत। ठीक है, क्वेश्चन पेपर में आए वो हल हो, सबकी कोशिश रहती है गलत क्वेश्चन ना हो, तो इसलिए सोच समझ के पेपर करना है, चाहे वो किसी भी कंपटीशन का क्यों ना हो। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार राज्य की महिला जनसंख्या में दस की वृद्धि हुई है, तो दस की वृद्धि कितने प्रतिशत हुई है? तो इक्कीस पॉइंट तेईस प्रतिशत, इसका डी वाला सही है, इक्कीस पॉइंट तेईस प्रतिशत सही है, हुई है। ठीक है, चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला है, वह है कानपुर। ठीक है, कानपुर में सर्वाधिक महिला साक्षर हुई हैं 2001 के मुकाबले 2011 में।
अगला प्रश्न 2001 की तुलना में वर्ष 2011 में उत्तर प्रदेश की साक्षरता कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? साक्षरता कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो साक्षरता वृद्धि ग्यारह पॉइंट चौंतीस प्रतिशत ए वाला सही होगा इसमें। अगला प्रश्न 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कितना कम है? जो राष्ट्रीय औसत है उससे कितने प्रतिशत कम है? तो यह इसमें आपका बी वाला सही होगा, पाँच पॉइंट तीन प्रतिशत अभी कम है। ठीक है, और अगला प्रश्न 2001 2011 के मध्य राज्य के जनघनत्व में कितनी वृद्धि हुई है? तो प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर में कितनी वृद्धि हुई है? तो एक सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर वृद्धि। 2000 जनगणना, अगला प्रश्न, जनगणना 2000 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में बालिका शिशुओं की संख्या प्रति एक हजार बालक शिशुओं पर है। बालक शिशुओं पर कितने प्रतिशत बालिका शिशुओं की संख्या है? तो इसमें आपका आंसर होगा, जो सही उत्तर है वो नौ सौ दो। ठीक है, याद करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाण पाषाणिक पुरास्थल से धन की धान की खेती के साक्ष्य मिले? उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाणिक पुरास्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले? तो ये आपका सी वाला इसमें आपका सही होगा, कोल डिहवा। ठीक है, ये आपका सही उत्तर होगा। अगला सत्रहवां, बुद्ध की मूर्ति निर्मित हुई थी, बुद्ध की प्रथम मूर्ति निर्मित हुई थी किस शैली से निर्मित हुई थी? तो ये आपकी मथुरा कला शैली से बुद्ध की प्रथम मूर्ति निर्मित हुई। ठीक है, अगला प्रश्न है, साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र था। तो इसमें आपका पहला प्रश्न है, ऑप्शन है कौशाम्बी, दूसरा वाराणसी, तीसरा श्रावस्ती, चौथा मथुरा। तो इसमें आपका सही उत्तर होगा वाराणसी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
उन्नीसवा, आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खली गोशाल की जन्मभूमि थी। ठीक है, तो इसमें पहला है वाराणसी, फिर कौशाम्बी, फिर मथुरा, फिर श्रावस्ती। तो इसमें आपका सही उत्तर है वह है श्रावस्ती में इनकी जन्मभूमि है, आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खली गोशाल की। ठीक है, बीसवां प्रश्न, बांसखेड़ा अभिलेख निम्न में से किस शासक से संबंधित था? बांसखेड़ा, जिसमें ऑप्शन है कनिष्क, हर्षवर्धन, समुद्र, चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसमें आपका सही उत्तर है वह हर्षवर्धन है, क्योंकि बांसखेड़ा अभिलेख हर्षवर्धन के शासन से, शासनकाल से संबंधित है। ठीक है, अगला प्रश्न, अयोध्या अभिलेख किसने प्रचलित करवाया? अयोध्या अभिलेख किसने प्रचलित करवाया? तो इसमें ऑप्शन है आपके रामचंद्र ने, रामपाल ने, पुलकेशिन ने, धनदेव ने। तो इसका उत्तर होगा धनदेव। ठीक है, धनदेव ने अयोध्या अभिलेख प्रचलित करवाया था। ठीक है, अगला प्रश्न, गुप्तकालीन दशा अवतार मंदिर प्राप्त हुआ। गुप्तकालीन दशा अवतार मंदिर प्राप्त हुआ, तो यह कहाँ प्राप्त हुआ हुआ था? इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं मथुरा में, अयोध्या में, देवगढ़ में, कौशाम्बी में। तो इसमें आपका सही उत्तर है वह देवगढ़ है। ठीक है, ठीक। अगला प्रश्न तेईसवां, अयोध्या का प्राचीन नाम था। तो इसमें ऑप्शन है, अयोध्या का प्राचीन नाम क्या था? तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं कौशाम्बी, आयजशा, दशरथपुर, अवध। बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। तो इसमें आपका सही उत्तर होगा आयजशा। ठीक है, अगला प्रश्न, हर्षवर्धन के समय कन्नौज कहलाता था। कन्नौज हर्षवर्धन के समय क्या कहा जाता था? तो उसके ऑप्शन दिए हुए हैं नगर महादेव श्री, बौद्ध नगरी, धर्म नगरी, हर्ष की नगरी। तो इसका सही उत्तर होगा नगर महादेव श्री। ठीक, अगला प्रश्न, मध्य पाषाण युग के सर्वाधिक साक्ष्य मिले। मध्य पाषाण युग के सर्वाधिक साक्ष्य कहाँ मिले? उत्तर प्रदेश का है तो संकिसा, श्रावस्ती, सराय नाहर राय से, कौशाम्बी से। तो इसका उत्तर होगा सी। ठीक है, सराय नाहर राय से मध्य पाषाण युग के सर्वाधिक साक्ष्य मिले।
अगला प्रश्न, प्राचीन काल में उत्तर प्रदेश का क्षेत्र गंगा मैदान में स्थित था, वह किस नाम से चर्चित था? ठीक, तो इसमें ऑप्शन है मध्य देश, अवध, सप्तसैंधव, ब्रह्मव्रत। तो ठीक, तो इसका उत्तर होगा मध्य देश। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है, मौर्योत्तर युग में उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर रेशम मार्ग से संबंध था जो एशिया से जुड़ा था? ठीक है, रेशम मार्ग, मौर्योत्तर युग में उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर था जो मौर्योत्तर काल में रेशम मार्ग से संबंधित था और एशिया से जुड़ा था? तो इसमें ऑप्शन है आगरा, वाराणसी, मथुरा, इलाहाबाद, जो अब प्रयागराज हो गया है। ठीक है, तो इसका उत्तर है मथुरा। ठीक है, मथुरा इसका सही उत्तर है। फिर अगला प्रश्न, शिराज हिंद किस नगर को कहा जाता था? शिराज हिंद, इसमें ऑप्शन है जौनपुर, लखनऊ को, दिल्ली को, आगरा को। तो सिराज हिंद लखनऊ, जौनपुर को, सॉरी जौनपुर को कहा जाता था सिराज हिंद। ठीक, अगला, राजा अकबर के दरबारी बीरबल का संबंध किस स्थल से था? तो राजा बीरबल, राजा अकबर के दरबारी बीरबल का संबंध कालपी से था। ठीक, कालपी आता है, आप उसको सही टिक करेंगे। 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को भारत के महान विद्रोह का प्रारंभिक विस्फोट कहाँ हुआ था? तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं बिठूर में, मेरठ में, झांसी में, लखनऊ में। तो सिंपल बहुत अच्छा कोई प्रश्न है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो कई लोग जिन्हें नहीं पता तो झांसी लगाते हैं, तो झांसी नहीं, एक्चुअली मेरठ में हुआ था। मेरठ में मंगल पांडे के विद्रोह, सैनिक विद्रोह इसे कहा गया, मेरठ में हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा था? तो इसमें ऑप्शन है अवध और बुंदेलखंड, वाराणसी और गोरखपुर, और मेरठ और इलाहाबाद, बरेली और आगरा। तो इसका सही उत्तर है अवध और बुंदेलखंड सर्वाधिक प्रभावित उत्तर प्रदेश में क्षेत्र रहा अठारह सौ सत्तावन में। ठीक, अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता की। ठीक है, तो महात्मा गांधी ने की, जॉर्ज यूले ने की, सरोजिनी नायडू ने की, तिलक ने की। तो इसका उत्तर है जॉर्ज यूले ने की। ये ब्रिटिश थे और ये पहले यूरोपीय थे जिन्होंने कांग्रेस के विदेशी यानी थे जिन्होंने अधिवेशन की अध्यक्षता की इलाहाबाद में। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे।
अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के प्रथम स्वाधीनता आंदोलन का सर्वाधिक बड़ा केंद्र निम्नलिखित से कौन सा था? ठीक है, तो सर्वाधिक बड़ा केंद्र मेरठ का उत्तर होगा मेरठ। ठीक है, अगला देखते हैं। अंग्रेज गवर्नर डालहौजी की विलय नीति के फलस्वरूप उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी रियासत अंग्रेजी सरकार के अधीन नहीं की गई थी? कौन सी रियासत अंग्रेजों के अधीन नहीं की गई थी? तो यह थी अंग्रेजों के अधीन नहीं की गई थी, यानी अंग्रेजों के अधिकार क्षेत्र में नहीं थी, तो यह कानपुर की रियासत थी। ठीक है, अगला, प्रथम स्वाधीनता संग्राम के समय बरेली में इसका नेतृत्व निम्न में से किसने किया? ठीक है, बरेली में किसका नेतृत्व किया? तफज्जुल हुसैन, खान मोहम्मद हुसैन, बेगम हजरत महल, खान बहादुर खान। तो इसका उत्तर है आपका खान बहादुर खान, जिन्होंने बरेली का नेतृत्व किया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। ठीक है, अक्टूबर 1921 में उत्तर प्रदेश कांग्रेस का राजनीतिक सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आगरा में संपन्न हुआ? ठीक, 1921 भाई किसकी अध्यक्षता में उत्तर प्रदेश के आगरा में संपन्न हुआ? तो इसमें ऑप्शन है लियाकत अली, मौलाना शौकत अली, मौलाना हसरत मोहानी, मोहम्मद अली जिन्ना। तो इसका सही उत्तर है सी, मौलाना हसरत मोहानी की अध्यक्षता में किया गया। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया, काशी विद्यापीठ की स्थापना किस आंदोलन के दौरान हुई? काशी विद्यापीठ की स्थापना असहयोग आंदोलन के समय हुई थी। ठीक है, चौरा चोरी घटना कब घटित हुई? चौरा चोरी घटना जो घटित हुई इसमें ऑप्शन दिए हुए 1922, 1920, 1921, 1923। तो चौरा चोरी घटना 1922 में घटित हुई।
अगला प्रश्न, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पहला सम्मेलन कानपुर में किसने आयोजित किया? कम्युनिस्ट पार्टी का पहला सम्मेलन किसने आयोजित किया? तो इसका उत्तर होगा सत्य भगत ने भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पहला सम्मेलन कानपुर में आयोजित किया, सत्य भगत। काकोरी ट्रेन डकैती कब घटित हुई? काकोरी ट्रेन डकैती, इसमें ऑप्शन है छः अगस्त उन्नीस सौ तेईस, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस, नौ अगस्त उन्नीस सौ इकतीस। तो इसमें सही उत्तर है आपका नौ अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन डकैती हुई, ठीक है। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय सरकार की स्थापना हुई? तो 1942 में इसमें ऑप्शन दिया है बलिया, गोरखपुर, चौरा चोरी, चौरी चौरा, मेरठ, तो यह बलिया में, ठीक है, कंफर्म, ठीक। अगला प्रश्न, 1946 में मेरठ में आयोजित राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, आचार्य जेपी कृपलानी। तो इसके सही उत्तर है आचार्य जेबी कृपलानी, ठीक है। अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी से उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य उत्तर प्रदेश में कितनी बार अधिवेशन आयोजित हुआ? तो कुल आठ बार अधिवेशन आयोजित हुआ अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य, ठीक है। अगला प्रश्न, संयुक्त प्रांत में उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस की सरकार का नेतृत्व किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? ठीक है, संयुक्त प्रांत उन्नीस सौ सैंतीस में, तो इसमें ऑप्शन है गोविंद बल्लभ पंत, मोहनलाल सक्सेना के, चौधरी खलीकुज्जमा के, चंद्रभानु गुप्ता के, ठीक। तो इसका सही उत्तर है गोविंद बल्लभ पंत के। ये पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी थे, ठीक। अगला प्रश्न, चंद्रशेखर आजाद ब्रिटिश सरकार के खिलाफ संघर्ष करते हुए इलाहाबाद के किस पार्क में मुठभेड़ में शहीद हुए? तो ऑप्शन है Nehru park, Priyadarshini park, Alfred park, Wellesley park. तो इसका उत्तर होगा अल्फ्रेड पार्क। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्य कल्प की प्राचीनतम शैलियों से निर्मित है?
उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदि कल्प की प्राचीनतम शैलियों से, शैलों से निर्मित है? तो इसका ऑप्शन है शिवालिक, रुहेलखंड, विंध्याचल, बुंदेलखंड। इसका सही उत्तर होगा बुंदेलखंड। ठीक है, अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला दक्षिण के पठारी भाग के अंतर्गत नहीं आता? तो यह इसका सही उत्तर होगा आगरा। ठीक है, बाकी सब जिले दक्षिणी उत्तर प्रदेश में आते हैं। ठीक, अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? दक्षिणी पठारी भूभाग को। तो ऑप्शन है विंध्य पठार, सतपुड़ा पठार, बघेलखंड, बुंदेलखंड का पठार। तो इसका सही उत्तर होगा बुंदेलखंड का पठार। ठीक, अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किन अक्षांशों व देशांतरों के मध्य स्थित है? तो इसका सही उत्तर है आपका पहला। ठीक है, उत्तर प्रदेश तेईस डिग्री से अट्ठावन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश तथा सतहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तक के मध्य स्थित है। ठीक है, अंतिम प्रश्न, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना था, जाना जाता था? तो इसमें ऑप्शन है यूनाइटेड प्रोविंस, उत्तरी प्रांत, अवध प्रांत, आर्य प्रदेश। तो इसका सही उत्तर है यूनाइटेड प्रोविंस। ठीक, मैं इसका अगले, अगला प्रश्न, अगला पार्ट मैं बहुत जल्दी हो सकता है शाम को मैं इसे उपलब्ध करा दूं, और क्योंकि ये प्रश्न जो उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं ये बहुत ही ज़रूर पूछे जाते हैं, चार पाँच से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं जीएस में। मैं कोशिश करूँगा मैं इसे जल्दी आज शाम को दूसरा पार्ट में डाल दूँगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इसे, और कैसा लगा कमेंट कीजिएगा, और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल। ठीक है, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।